Chapter third it's fun to be यानी यह मज़ेदार है। इस शॉर्ट सी पोएम को हम रीड कर लेंगे okay short introduction in this poem the poet poetess has pretended to be like other creatures but also told that no else could copy him her. इस पोएम में पोएट ने पोएट एंड पोएटस ने यह बताया है कि अन्य जो भी क्रीचर्स यानी जीव, प्राणी, वो इस तरह से मीन्स नकल करते हैं कि जैसे कि उनकी कोई कॉपी कर ही नहीं सकता है ओके तो हम स्टार्ट करते हैं। It's fun to be this it's fun to be that to climb like a cat to leap like a lamb यानी यह एक मज़ेदार होना बहुत ही बड़ी बात है कि जैसे कि हम हम पिक्चर्स में देखेंगे ये जो कैट है वो ट्रीज में क्या कर रही है, ऊपर चढ़ रही है। और भेड़ की तरह यहाँ पे हम देखेंगे जो भेड़ है काफ़ी उछल कूद मचा कर रखा हुआ है। To hop like a frog और यहाँ हम देखेंगे एक जो फ्रॉग है वो एक होप लगाए हुए बैठा हुआ है। To swim like a fish या ये होप लगाए हुए बैठा हुआ है कि वो फ़िश की तरह पानी में तैर सकता है। To jump like a dog to trot like a horse यहाँ हम पिक्चर्स में देखेंगे ये जो डॉग है वो बिल्कुल डॉग उछल कूद मचा रखा है और यहाँ पे जो हॉर्स है वो टटोल रहा है, यानी एक जगह से दूसरी जगह टटोल रहा है। It's fun to be pretend there's creatures to be yet not one is clever and copying me. यानी यहाँ पे है कि इट्स टू फनी यानी हम बोल सकते हैं कि बहाना करना काफ़ी मज़ेदार है। ऐसा इस तरह से जीव होना यानी क्रीचर्स का होना, लेकिन इनमें से कोई भी ऐसा चालाक नहीं है जो कॉपी कर सके ओके तो ये हमारा शॉर्ट सा पोएम कंप्लीट होता है।